तो यह कौन सा लेक्ट्चर है आपको याद होगा अच्छे से दिस इस देटर नमबर फाइब और इसमें पढ़ेंगे क्या पहले एक कॉंसेप्ट पढ़ायता हूं उसी पर सवाल है पूरा एक्ससाइज उसी बने पढ़ जाएगा ठेक है तो डेश्माल एक्सप्रेंशन कितन कि नॉन चर्मेटिंग नॉन रिपीटिंग के जग अपना रिकरींग करता है रिक्यूरिंग है तो उस वो लेकर घबडाये गमात चाहिए वड्योज करें अच्छा है रिपीटिंग दोनु बात यह बहुत है ओके अब देखिये जैसे इस एक्ससाइज में जो नेक्स्ट है तो उसमें आपको स्रीफ यही बताना होगा कि कोई रिष्टनल लंबर दिया होगा तो रिष्टनल लंबर का डेस्मेल एक्स्पेंशन दो तरह का हो सकता है या तो टर्मिनेटिंग या तो नन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग तो यही बताना होगा कि बताईए कि नन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है इसे साइज में कुछ ज्यादा कुछ है नहीं बस यही सारी चीजें है तो हम लोग पढ़ेंगे एकदम बढ़िया से तो आईए है ना बिना देरी के से छालो करें बैसे चालो तो गजयो है ना देखो डिरेक्ट कैसे पता करेंगे कि कोई भी रिष्णनल नंबर पी ऐपान प्यू फार्म तो अब देखो अगर कोई भी रेशनल नंबर है बीना डेसिमल एक्सपेंसन हरा निकाले सीधे कैसे बता दें कि वो टेर्मिनेटिंग होगा कि ना टेर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा अच्छा या कर हम लोग वो सवाल किये थे वह ना गोला वाला कि दो लोग गोले दड़ रहे हैं है ना वासर सुनिया और रवी आगी नहीं तो उसमें क्या हो रहा था कितने समय बाद यह लोग मिल जाएंगे एम्यू में यह सवाल एक साल पूछ चुका है जिसने में एक जाम दिया था उससाल पूछा था और एक और स् वाले कंसेट्स है जो आप पढ़ने जा रहा हूं रिपीटिंग होगा तो यह सारी चीजह ना बहुत इंपार्टेंट होती है कंसेट है यह पर है और कंसेट्स पर ही सवाल हना अच्छे कंप्टिशन में बनते हैं और कंसेट आ रहे हैं तो कोई भी मतलब सवाल लग यह तो अच्छी बात है ना कंसेट आ रहा है तो तो देखिए अगर कोई भी ड्रेशन नंबर है पी अपन क्यू फॉर्म में अगर इसका क्यू क्यू का अगर प्राइम फैक्ट्राइजेशन करें और यह टू की दिपावर यम इंटू फाइब टू दिपावर यन के फॉर् कि यह टाएगा अच्छा अगर इसके अलावा कोई आए तो तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग और इसन नंपर है तो इस चीजिए का ख्याल अप लोग रखिएगा ठीग है एक्जाम्पल अगर लिया जाए हम लोग एक्जाम्पल अगर लें इस चीज का तो एक्जाम्पल क्या हो सकता है एक्जाम्पल आपका ऐसे हो सकता है कि मालेजी यहां पर मैं लिख रहा हूं 2 upon 25 तो इसका डेस्मेल एक्सपेंशन आप निकालने पहले कल्कुलेट करें तो जिरू पॉइंट तो फिर एक और जिरू आएगा जिरू पॉइंट आएगा यहीं आगा ना अच्छा एक और मैं लिख रहा हूं उसका देखिए 1 upon 8 तो जिरू पॉइंट वन ठीक इसको आट टू आया तो टू फाइफ यहीं हो रहा है अच्छा एक और नंबर लेते हैं 1 upon 6 इसको निकाल लिएगा तो जिरू पॉइंट वन चार्ट उसको बाद 6666 डटटटटटटट चेक है समझें एस सीच को यहाँ पर देखे जो डिनोमिनेटर था क्यू था यह किस फ़र्म का था फाइफ टू दू दी पाववर 2 यहाँ इसको लिख सकते हैं लोग फू टू टू दी पावर 0 निखर रहते हैं यहा यहाँ यह पर देखिए यह जो है इसका इसका है। isto दे जो है प्रायम फेल्ट्राइशन शीटावर Ouais शेटा अगया है जब कасти आ चछीए ल्या आ इसके अलावा कुछ है तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग देखो किस पता नहीं किसके फोन का नॉइज आ रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है किसी को फोन का नॉइज आ रहा है ठीक है अगो नॉइज रिकार्ड हो जाएगा तो बहुत प्राब्लम होगा ठीक है तुम लोग समझते नहीं से इसको है ठीक है ओके तो आगे बढ़ें है ना ये कॉंसेप्ट समझ में आ गया होगा नहीं समझ में आत एक वर बोलो कोई डाउट है जाओओड जा लिली कोई डाउट नो सर वेरी गूद अचा सीधे एक्ससाइज प्रटे नो अगण गदन हम लोग एकसरसाई हम लोग क्या करेंगे हना 1.4 1.4 का सवाल पड़ो क्या है विदाउट एक्चुली परफार्विंग द लॉंग डिवीजन इस्टेट वेदर द फॉलोईंग रिस्टन नंबर विद कईग टर्मिनेटिंग डेस्टमिल एक्सफेंशन और नОन टर्मिनेटिंग है इसमेल निकालना नहीं है बिना डिवाइड लगाए आपको बताना है कि उसका डेस्मेल एक्सपेंशन क्या होगा तो वही तरीका है जिसे फॉर एक्जामपल 30 upon क्या है पाला मतलब इसका पाले का प पालो सिर्ध पाला है इसका पालो सिर्ध इसका पिंटिवाइड इसको बताना है ऍटर्मेटि इन्यूप निकाल पहिंद आ तो क्या आनाची ये 5 इंटू 566 हुं एक पन्दू ना 10 दू 55 ठीक है ये 5 का क्या है 5 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 5 देखना ये ही आ रहा है क्या 5 तो डू गार 5 आ रहा है क्या मैंने ठीक निकाला है में आधा कि और अमालिच् kita बोलो ठीक निक लागी है मैंने का इसम시는 रहे हो गई तुम दो आए यहीं वोगा ठीक है है अच्छा जब देसिमेल निकल गया डेसिमेल डेसिमेल कर रहा हूं प्राइम सेटेसेटन निकल गया तो अद प्राइम फेक्ड राइड़ी फॉर्म कर ब Con souhaite जो ह्म जब घो लिण जाउस है किन ah mitigation हरना विट प्रू नगं चाहल है इसकौ लिक denominator is prime factor of 2 to the power या फिर डारेक्ट इसको एक और तरीके से लिख सकते हो, सीधे है ना कि देखो मैं क्या लिख रहा हूं 5 to the power या 5 बस, prime factor of 5 so it will have terminating decimal expansion असानी से इसको लिख सकते हो, अच्छा, जैसे यहां से ना 3 case बन सकता है जैसे मैं डारेक्ट इसको लिख हूं, 2 to the power या 5 to the power या न को अगर माल लो या जीरो हो जाए, तो 5 to the power या आएगा या जीरो हो जाए, तो 2 to the power या म होगा तो किसी भी number का decimal expansion या तो इस form में हो या इस form में हो, या इस form में हो तो उसको हम लोग क्या ओलेंगे, कि उसका terminating decimal expansion है आईसे ही सारा सवाल करना, ठीक है, और उमीद है लग जाएगा ठीक है, उमीद है लग जाएगा आगे बढ़ें या सर, ठीक है, तुम लोग का आवाज बड़ा टपपर ही काड़ होता है उसमें और मेरा अवाज इसा लगता है, म्याव म्याव बोलना हूँ है, दर लगता है, बच्चे ये कमेंट फिर से करते हैं, सर अवाज बहुँ शुलो है, तुरदेज बोला किजिए क्या कर सकता है, पूरा बोलते तो है, लेकिन ये लेपटाप में सेटिंग बढ़ियां है, नहीं पता नहीं क्या क्या बनाना पड़ेगा, एक तो चलाना होला नाम को आता नहीं है, उसी में अपडेट कर लिया हूँ विल्डोज 11 अब देखो, दूसरा जो सवाल है, उसमें कर रहा है, कोई पड़ो है न, एक कोई सवाल पड़े, पड़ो तो फटाक से सवाल पड़ो कोई दुषके वाल हूँए न, तो पड़ भूण कर लोग है तो पाले सवाल वान कर लोग और तो पता चल सवाल का किसका तर्मी आतिग इसका है तर्मिनेटिंग डिसमेल एक्सपेंसन के देखा जिसका निकालके दिखाये बाकियों वारे इसका ना टर्मिनेटिंग रिपीटींग होगा न उसका नहीं निकालना है रिपीटिंग वाले गास्ट तो यह से हम लोग जो केस की एए 13 अपान 3125 इसका करना पड़ेगा तो देखो इसको मैं भाना divide लाया अग मत करो ऐसे करो मैं बज़े से बता रहा हूं किताब में भी दिया यह तरीका कि इसको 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 आम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं अब देखो 2 to the power 5 और 2 to the power 5 से multiply और divide करतो तो यह क्या हो जाएगा 13 into क्या होगा 32 यह होगा न बोलो भाई बोलते भी नहीं अशा है और यह क्या हो जाएगा 10 to the power 5 हो जाएगा यह अब यह क्यूं होगा क्यूंकि a to the power यम into b to the power यम is equal to होता है a b to the power यम तो a into b कर दिया हो तो a क्या है 5 है और b क्या है 2 है दोनों का multiply तो 10 अच्छा उपर का multiplication कीजिए तो 6 फिट 2 आया ठीक है मैंने ठीक लेका है लग रहा है अच्छा नीचे क्या है एक दो इतीन चार पंज है न यहां से यह क्या हो जाएगा 0.00416 यह हो गया इसका decimal expansion तो किताब में यही तरीका दिया decimal expansion निकालने का ठीक है यहां पर नीचे denominator का पेर मतलब क्या होना चाहिए फाइप तू की पावर कितना होना चाहिए फाइफ होना चाहिए इस पावर से पता चलेगा ठीक है हो जाएगा ना यास सर ऐसे ही निपटा देना सारा सवाल दूसरा का निपड़ भी जाएगा कोई बहुक्त अप नहीं है थोड़ा कंसेप्चिल भी पड़ो ऐसे है ना तीसरा सवाल क्या का रहा है the following real number have a decimal expansion is given below मतलब जो नीचे number है उनका decimal expansion दिया हुआ है in each case decide whether they are rational or not हर केस में बताईए कि वो number rational है या नहीं है if they are rational and of the form p by q what you say about the prime factor of q कोई रहा है कि अगर जो नीचे number दिया अगर वो rational है तो बताईए कि उनका जो p upon q की form में जब लिखेंगे तो जो q आएगा वो किस form का होगा उसका prime factor किस form का होगा तो जाई इसी बात है कोई rational number p upon q form में है तो उसका q की form में होना चाहिए 2 to the power yam या 2 to the power yam into 5 to the power yam form में होना चाहिए तीनों में से कोई एक case होना चाहिए या फिर one word में कहा जाए तो सिर्फ यह वाला यह वाला कह दो क्योंकि यह वाला बात कहने से सीधे बात यह दूनों बात अपने आप complete हो जाती है यह यह जब 0 ले लेंगे तो यह वाला हो जाएगा यह यह वाला case हो जाएगा तो पहले यही बताना है कि टीनों सवाल है तीनों में साल करा दे रहा हूं ठीक है पहलान उन लोगों ने खुद दे रखा है कि डेसिमल जो एक्सपेंशन है खतम हो जा रहा है एक finite number के बाद 43.10 कुछ नंबर दिया हुआ उसके बाद डेसिमल एक्सपेंशन खतम हो गया है तो यह क्य 0001,2,000,000,000,000 अचा यहाँ पर रिपीट हो रहा है क्या पहली बत यह टर्मीनेट नहीं हो रहा है और नन-terminating यह तो समझंगे आ रहा होगा क्यों कि डॉट ड़ल लगा हुआ है क्या है रिपीटिंग है नरी नहीं है तो यह एरेसिनल नंबर है आचा तीसरा दिया हुआ है अच्छे बार वाला नंबर तो आप समझते ही यह यह पहला ही सवाल है यही वाला नंबर वा तो है यह जो पहला लोला नंबर वा इसी तो दिया आमको लगड़ा है सेम नमर आना यस सर बोलना यह नंबर क्या है 43 02710204 789 पर लिए बहुत बड़ी है मतलब ही केस में क्या लाग गया है बार लगगया है है किसलो ka स्यथ е товाब में लुक बार लुक तो बार वाला नंबर होता है किया रिबीटिंग होता है यही पैटर्न मौर अबर रिपीट होगा है तो यह वी देजन्ब नंबर है अब इन दोनों केस में आपको बताना है कि क्यूं पोर्म कीश फाम कर लिखने पर चनि किस फाउम का होगा तो बता दैसे इस सवाम का स सब सरों, तो बता दीजे इस बरते समाथ तो हो गह written तो बता दीजिवे MR है कि आप दोनों sharper up,